हम मनी मन बहुत सोचते हैं कि काश हम अंग्रेजी बोल पाते, लेकिन क्या आपको पता है ये काश वाले सेंटेंसेस को बनाया कैसे जाता है? तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे काश से जो सेंटेंसेस स्टार्ट होते हैं, जैसे काश मैं आसमान में उड़ पाती, काश मैं अंग्रेजों की तरह अंग्रेजी बोल पाती। तो काश वाले सेंटेंसेस आज के इस वीडियो में आप बनाना सीखोगे। काश यानी कि I wish लगा के वो सेंटेंसेस को बनाया जाता है। जैसे यहाँ पे दिख रहा होगा हो यानी कि is M R के साथ I wish का कैसे यूज किया जाता है, हैज have के साथ, प्रेजेंट इंडेफिनिट के साथ, had, would have, would, could, had, would have, would have had, where और वुड have, ये सभी के साथ I wish का यूज कर देंगे तो ये डिफरेंट मीनिंग कैरी करते हैं और इसे यूज करने का तरीका भी चेंज हो जाता है, जो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। फिर आप आराम से अपने मन में काश वाले सेंटेंसेस को English में सोचना शुरू कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट हम बात करेंगे I wish I would. I wish I would का मतलब होता है करता, यानी कि आपके सेंटेंसेस के लास्ट में ता ते ती, जैसे काश मैं उसके साथ खेलता, काश मैं अंग्रेजी बोलता, ऐसे आप सेंटेंसेस बोलते हो ना, जहाँ पे आप सोचते हो, सोचते हो। देखिए काश यानी कि आप सोच रहे हो, इमेजिन करो कि काश मैं ये काम कर पाती, ठीक है। यहाँ पर पाता मैं नहीं बोल रही हूँ, काश मैं ये काम करता, ता ते ती पे आपका सेंटेंसेस खत्म हो जा रहे हैं, ठीक है। यानी कि कोई एक्शन आप करते, ऐसे वाले सेंटेंस। जैसे कि एग्जांपल देखिए, काश हम आज साथ खेलते। मान लो हमारी मैच होने वाली थी लेकिन आप एन मौका पे आए नहीं, मैच खत्म हो गई, मैं घर गई, मैं आपको, मैंने आपको कॉल किया कि भाई आज तुम खेलने नहीं आए, तो आज खेलने नहीं आई, काश हम साथ खेल, हम साथ खेलते। तो ये एक सपना आप सोच रहे हो ना, ऐसा हुआ नहीं है, आप सोच रहे हो काश हम एक साथ खेलते। तो ऐसे सेंटेंसेस को I wish I would की हेल्प से बनाएंगे। हम बोलेंगे I wish, काश यानी कि I wish. उसके बाद यहाँ पर हम का यूज किया गया इसीलिए वी, अगर मैं रहता तो यहाँ पर आई का यूज करते। और ता तेती पे आपका सेंटेंस इस खत्म हो जा रहा है, यानी कि वुड का यूज करेंगे और वुड के साथ हमेशा वर्ब की आती है फर्स्ट फॉर्म, टुगेदर टुडे। तो हमारा सेंटेंस हो गया I wish we would play together today, यानी कि काश हम साथ खेलते। एक सेंटेंस हम बनाते काश मैं आपसे बात करती, काश मैं आपसे बात करती, तो हम काश के लिए सबसे पहले I wish का यूज करेंगे। मैं आपसे बात करती, इसके लिए हम क्या बोलेंगे, I would talk to you, I would talk to you. अब ऐसे सेंटेंसेस आप मन में सोचिए, काश मैं अंग्रेजी बोलती, I wish I would speak English, काश मैं स्कूल जाती, I wish I could, I would go to school. तो इस तरह से बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो, बहुत आसान है ना, बहुत आसान है। ऐसे बहुत सारे यूजर्स अभी करवाने वाली हूँ। नेक्स्ट है काश वो वहां जाता, I wish, I wish he would go there. काश आप प्रैक्टिस करते, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा, बहुत ही आसान टॉपिक आपको ये लगेगा।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है I wish I had. I wish I had का मतलब होता है पास होता, मतलब कोई चीज आपके पास होता ऐसा आप सोच रहे हो, ठीक है। जैसे काश मेरे पास एक कार होती, काश आज वो स्कूल जाती, ठीक है, मतलब होता, आपके पास होने की बात हो रही है। और जब हमारे पास कोई चीज होने की बात होती है तो वहाँ पे हम पास्ट के लिए हैड का यूज करते हैं। I wish I had a car, काश मेरे पास एक कार होती। काश उसके पास पैसे होते, तो हम क्या बोलेंगे, आप मेरे साथ बनाओ, देखो आपको अभी के अभी समझ में आ जाएगा। I wish I had money, sorry उसके पास है ना, तो हम ही का यूज करेंगे। I wish he had money, काश उसके पास पैसे होते, तो हम बोलेंगे I wish he had money. काश उसके पास दिमाग होता, I wish he had knowledge. काश मेरे पास बहुत सारी किताबें होती, I wish I had many books. तो इस तरह से आप बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो जिसमें काश वाले सेंटेंसेस आते हैं। नेक्स्ट है काश हमारे पास बुक होता, I wish we had books. काश उनके पास लैपटॉप होता, ये सेंटेंस आप फ्रेम करना, इसका आंसर कमेंट में देना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा I wish I were. I wish I were या फिर I wish I would be. Were का यूज और वुड बी का यूज होता के सेंस में किया जाता है। देखिए जैसे कि इसका यूजेस ना बिल्कुल सेम होता है, एक दूसरे से एकदम सिमिलर होता है। जैसे आप किसी के स्टेट ऑफ बीइंग बताते हो तो यहाँ पर वर का भी यूज कर सकते हो, वुड बी का भी यूज कर सकते हो, लेकिन इन दोनों में फ़र्क क्या है, वर और वुड बी में फ़र्क क्या है, ये मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ। देखिए वर का यूज आप वहाँ कीजिएगा जहाँ पर आप आ, क्या है क्या नहीं है उसके बारे में बता रहे हैं। जैसे कि काश मैं एक टीचर होती, काश मैं इस कंपनी में मैनेजर होती, काश तुम मेरे दोस्त होते, यानी कि आप पर्सन के क्या मतलब किसी पर्सन के स्टेट ऑफ बीइंग के बता रहे हैं, किसी, किसी पर्सन का पोजीशन को बता रहे हो, तो वहां पे वर का यूज करोगे, ठीक है। कोई इंसान कुछ होता। और वुड बी का यूज आप ऐसे सेंस में करोगे जहां पर कोई कहीं होता, प्लेस की बात कर रहे हो, काश मैं वहां होता, काश तुम यहाँ होती, ठीक है। यानी कि आप किसी के पोजीशन मतलब पोजीशन, यहाँ भी आप पोजीशन को शो कर रहे हो, लेकिन सब्जेक्ट का कहीं पर होना आप बता रहे हो तो वहां पे आप वुड बी का यूज कर दोगे। एकदम सिमिलर, वर और वुड बी बिल्कुल सिमिलर होते हैं, इनमें ज़्यादा फर्क नहीं होता है। बस आपको ये ध्यान रखते हैं, अगर आप किसी सब्जेक्ट की किसी सब्जेक्ट की स्टेट ऑफ बीइंग बता रहे हो, जैसे वो टीचर होता, वो वह डॉक्टर होता, वैसा अगर आप बताना चाहते हो तो वर का यूज़ कीजिएगा। लेकिन अगर आप सब्जेक्ट के कहीं होने की बात करते हो तो वहाँ पे वुड बी का यूज़ करना। जैसे काश मैं एक टीचर होती, I wish I were a teacher, ठीक है। अगर हम बोले काश मैं वहाँ होती, यानी कि सब्जेक्ट को कहीं होने की बात हो रही है, है ना, प्लेस की बात हो रही है, तो यहाँ वुड बी का यूज़ करेंगे। हम बोलेंगे I wish I wish I would be there, I would be there. काश मैं वहाँ होती, तो हम बोलेंगे I wish I would be there. Okay, काश आप इस कंपनी में मैनेजर होते, यानी कि सब्जेक्ट के कुछ होने की बात कर रहे हैं, तो हम बोलेंगे I wish you were the manager of this company. ठीक है, अब आप बोलोगे मैम यहाँ पर आई के साथ भी वर लगा, ठीक है, और अगर आप यहाँ पर ही she it रहेगा फिर भी वर लगाएंगे क्या? जी बिल्कुल। देखिए आप ये सेंटेंसेस में इमेजिन कर रहे हो, ये रियलिटी नहीं है, आप सिर्फ सोच रहे हो, कल्पना कर रहे हो कि काश मैं ये होता, काश मैं वो होता। तो ऐसे वाले सेंटेंसेस में सभी सब्जेक्ट के साथ आपको वर का यूज़ करना है, वॉज का नहीं। आई के साथ, आई के साथ आप वॉज का यूज़ नहीं कर सकते। He she it, he she it, जो भी आपका सिंगुलर नाउन हो, किसी के साथ भी आप वॉज का यूज़ नहीं करोगे, आप वर का ही यूज़ करोगे। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, ये सेंटेंस आप लोगों के लिए, काश आप मेरे दोस्त होते। ये सेंटेंस आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट में देना। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब हम बात करेंगे I wish I could. I wish I could का मतलब होता है कर पाता, काश मैं ये काम कर पाता, काश मैं वहाँ जा पाता। ठीक है, यानी कि ये सेंटेंसेस में आप कुछ कर नहीं पाए हो, मतलब कर पाता, ऐसा वाला सेंटेंस आता है, पाता, सका। ठीक है, तो उसमें कुड का यूज किया जाता है। जैसे काश मैं आपसे मिल पाती, I wish I could meet you. काश मैं अंग्रेजी बोल पाती, I wish I could speak English. काश मैं आ, तुमसे, आ, तुम्हें कॉल कर पाती, I wish I could call you. Okay, तो इस तरह से आप सेंटेंस बनाओगे। जैसे काश मैं अच्छे से समझ पाती, काश मैं अच्छे से समझ पाती, तो हम बोलेंगे I wish I could, I wish I could understand well, understand well. अब देखिए आप में से काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होंगे जो जिन्हें मैं सिखा रही होंगी और आपको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डाउट हो रहा होगा, समझ नहीं आ रहा होगा, तो आप में से कुछ स्टूडेंट ये सोचते होंगे कमेंट देखकर, दूसरे स्टूडेंट की कमेंट देखकर आप भी सोचते होंगे कि काश मैं भी इनके तरह सेंटेंसेस बना पाता, काश मैं भी इनके तरह इंग्लिश बोल पाता। आप ऐसे सोचते हो ना, तो ऐसे सेंटेंसेस में I wish I could का यूज़ करना है। ठीक है, जैसे नेक्स्ट सेंटेंस, काश आप अच्छे से प्रैक्टिस कर पाते, I wish you could practice well. काश इस साल पास हो पाते। ये सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट में देना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम बात करेंगे I wish I had या फिर I wish I would have. कर चुका होता, पास्ट में चुका होता। अब हैड का तो यूज किया जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ और वुड have का भी यूज किया जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ। ओके, जैसे काश आप अंग्रेजी बोल चुके होते, बोला नहीं है हम, बस मैं सोच रही हूँ काश आप अंग्रेजी बोल चुके होते, I wish you had spoken English. काश मैं उसकी मदद कर चुका होता, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे I wish I would.
I wish, I wish I would have helped you, verb की थर्ड फॉर्म लगेगी, ठीक है, हेल्प्ड हर। तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा I wish I would have helped her. Okay, काश मैं उसकी मदद कर चुका होता। काश उस दिन हमने साथ खेला होता। I wish we had played together that day. काश मैं यह वीडियो देख पा और देख देखी होती, ये सेंटेंस आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट में देना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम बात करेंगे I wish I am या फिर I wish I have. अगर I am की बात करो तो होना मतलब किसी चीज़ का कहीं होना। जैसे मैंने आपको आई वर में भी बताया था ना, तो वो पास्ट का शो कर रहा था और ये आपका प्रेजेंट शो करेगा, ठीक है। और I wish I have का यूज़ करेंगे पास होना, जैसे I wish I had आपने पास होता, पास्ट में आपके पास कुछ होता, आप ये सोच रहे हो। और I wish I have use करोगे यानी कि पास है, अभी है, ऐसा आप सोच रहे हो, ठीक है। सेंटेंसेस देखिए समझ में आ जाएगा। जैसे काश आप एक टीचर हो, यानी कि प्रेजेंट में हो, प्रेजेंट की बात करें, काश आप एक टीचर होते, ऐसा नहीं बोल रहे, हम बोल रहे काश आप एक टीचर हो, ठीक है। तो हम बोलेंगे I wish you are a teacher, मतलब प्रेजेंट में आप टीचर हो, ठीक है। काश वो इस वक्त घर पर होता, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस वक्त बोल दिए, यानी कि प्रेजेंस शो कर रहा है, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे I wish, I wish he is at home, I wish he is at home right now, right now. तो हमारा सेंटेंस हो गया I wish he is at home right now, काश वो इस वक्त घर पर हो। काश उसके पास एक कार हो, यानी कि प्रेजेंट में काश उसके पास एक कार हो, तो हम बोलेंगे I wish he has a car. अगर होते, अ, मतलब एक कार होता ऐसा बोलते तो हैज की जगह हैड का यूज करते, ठीक है। काश मेरे पास बहुत सारे पैसे हो, ये सेंटेंस आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट में देना। चलिए एक और मैं आपको बताना चाहती हूँ, करे या करूँ के सेंस में I wish का यूज़ किया जाता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। आपका हिंदी वाला सेंटेंसेस करे करूँ ऐसा वाला सेंटेंसेस आता है, ठीक है। जैसे काश वह रविवार को मेरे घर आए, ठीक है, काश वह रविवार को मेरे घर आए, I wish he comes to my house on Sunday. तो यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट को हमने फॉलो किया है, ठीक है। काश मैं भी एक दिन English बोलूं, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे I wish, I wish I also speak English, I also speak English one day, one day. तो हमारा सेंटेंस फ्रेम हो गया I wish I also speak English one day, काश मैं भी एक दिन अंग्रेजी बोल पाऊँ। काश मेरे पा-, काश मेरे पापा उसे ना डांटे, I wish my father doesn't scold him.
काश आप प्रैक्टिस करें अभी प्रेजेंट में, तो ये सेंटेंसेस आप फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट में देना। तो गाइस ये थी हमारी छोटी सी वीडियो आई विश पर, क्योंकि हम सपने देखने के तो बहुत देखते हैं कि काश हम ये करते, काश मैं वो करती, लेकिन इससे भी तो बनाने का बहुत सारा तरीका होता है। मैंने आपको आई विश के सेंटेंसेस बनाने का इतने सारे प्रोसेस बताया। देखिए आप लोग देख रहे होंगे जितना मैंने बताया, सोचिए आई विश के हेल्प लेकर इतने सारे सेंटेंसेस बनाए जाते हैं, लेकिन हम जो सेंटेंसेस अपने मन में सोचते हैं कि काश मैं ये कर पाती, काश मैं वो होता, तो आप ये सोचते हो कि इसमें अलग-अलग सेंटेंसेस, अलग-अलग टेंसेस का यूज़ किया जाता है, अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। आपके माइंड में कभी ऐसा नहीं आया होगा, क्योंकि आपने सिर्फ इतना ही नोटिस किया है कि काश, हम अपने सेंटेंसेस में काश बोल रहे हैं, उसके बाद क्या आ रहा क्या नहीं आ रहा हम वो नहीं ध्यान देते हैं। हमको ये पता होता है काश से सेंटेंसेस बोल रहे हैं यानी कि एक ही तरीके से बनाए जाते होंगे। नहीं, सबको बनाने का तरीका अलग होता है, तो तरीका सीखिए तभी आप अंग्रेजी सही से बोल पाओगे। तो आज की ये क्लास आपको कैसी लगी, कितनी इन्फॉर्मेटिव लगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगी तो लाइक भी कीजिएगा और अपने फ्रेंड फैमिली को ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि इंग्लिश सीखोगे और बोलोगे, आगे वाले के साथ प्रैक्टिस करोगे, तभी आप एक फ्लुएंट इंग्लिश स्पीकर बन पाओगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि रोज़ आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएगी। I'll see you in the next video. Till then, bye bye, take care.